नमस्कार साथियों आज अपने उत्सदन तंतर के बारे में समझेंगे उत्सदन तंतर में भी मुख्य रूप से मानव उत्सदन तंतर को अपने किस परकार शेकारे करता है उसके जांकारी प्राप करेंगे यहां अपना मानव उत्सदन तंतर तंतर का मतलब यह होता है कि जिसमें एक बहुत सारे अंग मिलकर के काम करें अंग मिलकर के तंतर बनाते हैं ओर्गन्स जो हैं वो मिलकर के सिष्टम बनाते हैं तो यहां परकर मानव के अंदर उत्सदन काम करने वाले उत्सदन करने वाले जो अंग है वो मानव को तथन तंसर का निर्मान करते हैं अब यहां सबसे पहले एपने बाहत करें हैं कि उत्फंदन क्या है किछ्पृचंत किसे कहते हैं कि उत्फंदन जो है उसकी परिवासा यह है कि सजीयों वहाली केटाबोलिक रियक्संथ यानि कि अपने सजीमें दो परकार की रेक्षन होती जिए पदाब्दंक्त से कृच्छा उठीपरies प्रोटीन करना वह यह यह वह अपने बनता है यह सारी इस अप रूसेस है नहीं प्रोटीन कारों टूट करके उत्सर जी पदार जो है वो मनाता है वो अपना उसको अबल संजेंगे यहां देखिये इसकी परिवासा क्या है उत्सर जो किशे कहते हैं कि और इस सज्रीनों कि उपापत्ची कर्याओं का मतलब है कि केटाबोलिक रेकसल्स केपने प्रोटीन जो बोजन के रूप में ग्रण कि ईबन किया है उसके जो एम्मेशीट है प्रोतिन पहले एम्मेशन ही ठटेगा उसके वासके mêmes ऐतने इता है तो यह पने तो पीडुटने से अपसिस्प पदाथ भनते है जो पनी शरीर के लिए आ hippia है या हानी हारेट है उल्कों सृरीरषे बाहर निकालना है तो पदाथ कौन सी प्रकुरिया से बने है की तापलिक लेवक्सन से के द्वारा बने कौन से पदा हर popularity यिभिव यहां पर नाइट्रोजन होता है उनको शरीर शे बाहर क्याजना वहर निकालना ही कुछ सरदन कहलाता है। यह तो इसकी परिवासा के बारे में अब यह दो नाइट्रोजनी अप्सिस्पदाथ है यह जन्तू के अंदर मुझ्टली चार प्रकार्से हैं। जिए अपने अलग अलग परकार के जन्तू होते हैं उनमें नायपतर्णी अपसिस पदार्थ का निर्माण भी अलग अलग परकार का होता है इसको चार भगों में डिवाइड किया गया है यानि कि ऐसे जन्तू जिनके अंदर एमिनोएशिड ही उत्सकी पदार्थ के रूप में बाहर निकाला दाता है वो कर लाता है एमिनोएशिड चीक है यहां पर एकजांपल है CP, भोंगा, तारामीन यानि कि स्टार्थिस ठीक है आधी जन्तू है इन्हें करते एमिनोएशिड को पुसिद करते हैं एमिनोएशिड को निकालते हैं तो इसे करेंगे एमिनोटेलिक एनिमल सेकिंड है अमोनिया यानि कि ऐसे जली जन्तू जो अमोनिया का उस्टिन करते हो उन्हें क्या कहेंगे एमिनोटेलिक उसका नाम है अमोनो यानिकी अमोनिया तो अमोनोटेलिक और एमिनो था यह एमिनोटेलिक ठीक है थोड़ा सा नामे डिफरेंस है यह एमिनोएशिड है और यहां पर क्या है अमोनो वाने की अमोनिया शिर्ण बाहर निकालना आवस्क होता है इसलिए जल्य जंतू है तुकि ammonia जल बे गुरंशीर होती है इसलिए जल्य जन्तु जो है वो ammonia बना करके और जल्ग के मादिन से सीधा उसको बाहर निकाल देते हैं यहां पर जल्य जन्तु जल्य जन्तु जैसे कौ्ण कौन से है एलवणिय जल्य जल्य की जाने वाली जाने वाली कौन सी मचलिया है अधिल यानि कि जिसके अधर बोन हो ठट्टिया पाई जाती है उन बचलियों के अंदर भी यानि कि अमोनिया का उत्सदून होता है उसके अलगा उबेचर की टेड़ पॉल अवस्ता उबेचर यानि कि तो आपने एम्फीबियंस है एम्फीबियंस जनतु है जैसे मेंडक हमोनिया का करते हैं जल में नहीं है लुग में नहीं है और पक्षतों में अंदर शरां पानी की नोगी पाली की कमी से ही होती है तो यहां पर इन जीवों के अंदर यूरीक एशिट का उच्छिट करने वाले जीव कलाते हैं उरिको टेली है चाहिए यूरिको टेली हो लाहेंगे उर्च प्रकार के दो जीव है वो है यूरिया का उद्सद्श करने वाले जीव घुट है इसमें मनुष्य भी सामिल है UA-2 चियो ह露 ज़ान हिए यहांब यूरिया का उत्सद्धर्ण करने वाले जीव जो है और उसे प्रकार से समूंद्री इस बार समूंद्री है कौन सी उपास्तिल मचलिया उपास्तिल का मतलब यह है जिनमें हड़ी नहीं होती है क्यों उपास्ति होती है अ क्यों अलिको कंड़ी सनुद्री नहीं होती है इस प्रकार से रुपास्तिल करने वार थे उंके अधार पर दंतो को क्याम वागुरिण यूरियो टेलिक और यूरियो टेलिक और इस पर कारशियन के नाम रखे गये हैं अब एक इंपोर्टेंट क्यूसर बंजाता है कि अपना तो उत्वर्जन तंत्र है जीओं में वह क्या काम करता है उसका मैंनों रोल के अभुक्य कारी क्या है साहल होने से क्या फाइदा है तो उसे अपन कहते हैं सम इस्थेतिक किरिया सम इस्थेति नहीं रहे अपना जो श्रीर के अंदर का अदर वातारम है वो चाहिए बाहर का इससा भी हो चरदी गंमी या फिर मालीजिये अधिक संद्रता लवड़ता बाहर के वातारण और जन्तु के सरीर के अंदर की जो वातारण है वो अंदर का वातारण हमेशा इस्थिर बना रहे हैं समिस्थितिक यानिकी संसदे और समार बना रहे हैं तो उस इस्थितिक को कहते हैं समिस्थितिक अवस्त को यह संस्थितिक जो किरिया होती है इसको पर निया रखते हैं इसलिए यहां पर यह दोनों तंतर और के गोजानद筋नकेुट की सकुटेया को इसको इसको समिस्तेतिक के अंदर किस प्रकार के उस्तारी अंग पाई जाते हैं कभी कभार इगजाम में याननी की संग का नाम दे आता है और उसके उस्तारजी अंगों के बारे में कुछ सलाता है बहूत important बनता है यहां से जो अक्सर एक्जाम में जो पूछित आते हैं वो मैं मैं जो मुख्य जो संग है या मुख्य जो प्राणी है या उनमें पाइज़ाज़ा वाले जो इंपोर्टेंट जो उत्रजी अंग है वहां से अपनी यहां इसके बारे तोड़ा समझेंगे जैसे प्रकार से हैं यामिवा में फिर या पूटो लौ prophecy जाते हैं जो कि व्त के इक प्रकारों कांग है उसी प्रकार से दूसरा है प्लेटी हेलवन्थीज जो संग है उस संग के प्राणियों वो में जया प्रोटो नेफ्रीडिया यानि कि आध्य व्रेड्र्वत्त नेफ्रीडिया कनती तो यह एधि व्रकक प्राघ्र्विक वी COR सैंज व्रकक जो नोगतं आधी व्रकक नेफृड्रीड़ी सिप्रार्णर्वं कुम्झी तष्वाला kośika ए तो उसका उत्रजी अनका नाम हो गया दिज्वाला खोशिका या प्रोटो-प्री या इसी परकात से तीस्वा दोघ्व है वो है एलेड़ उसमें क्या इंपोटेंट है और क्य पराणी आर्थो पराणी को कीट वर रगवी कहते हैं क्योंकि इसमें कीट जो हैं इसे कईवार तिलचता कहते हैं कि इसमें कोक्रोच तो कोक्रोच तिलचते के अंदर जो मुख्य उसर जेंग वह तो ग्रीन गरंथिया चीक है लिए कि हरित जो ग्रंधिये हैं ग्रिंगज सहर वो पाईजाती है या फिर में पीजिये नलीकाई इनको में यह तो सिर्फ करते हैं जेते हैं और लाश्ट 것이 में है मौल connection के प्राणी जी यह समुधर और पाइजाते हैं पानी में पाइजाने वाले जी ओए बिसे CP है यह तो पर से इसके आइच बुझाये होती हैं इसके नहीं परोपस तो नहीं है इंके अधर जी वह मेताली dya यह था प्रोटो डिए और यह क्या है आपने मेटा नेफलीडिया यानि की विक्षित पाई जाते हैं या इनको बोजेनस के अंग भी करते हैं और गनों बोजेनस या फिर एक नाम हो रहे केबर की गरंतियां ग्लेंडसों केबर भी करते हैं यह इनी के प्रकार है पीनों तो यह उपसर जेंग किसका है मोलस् इसको आपको याद करना पड़ेगा